जय माँ काली। 9 अक्टूबर 2023 सोमवार को एकादशी है और एकादशी तिथि जो है वो बारह सैंतीस से शुरू होगी सोमवार को और 10 अक्टूबर मंगलवार को शाम तक तीन आठ तक रहेगी। तो जो व्रत रखा जाएगा वो 10 अक्टूबर को रखा जाएगा उदय तिथि के हिसाब से। तो जो सूर्य ग्रहण में जो पुण्य प्राप्त होता है, जो सूर्य ग्रहण में जो जप तप पूजन माला हम करते हैं, वो पुण्य हमें एकादशी के व्रत से प्राप्त होता है, बल्कि उससे कई गुना ज़्यादा पुण्य प्राप्त होता है। जो दान, जो सुवर्ण दान, गौ दान, अश्वमेघ यज्ञ का जो फल होता है, वो फल जो है वो एकादशी के व्रत करने से होता है। एकादशी करने वाले के जो पितृ होते हैं, अगर वो नीच योनि में भी होते हैं, तो अगर एकादशी का व्रत करके उस पुण्य को उन पूर्वजों को दे दिया जाए तो वो उस नीच योनि से भी मुक्ति प्राप्त कर लेते हैं। ये देखा जाता है, आपने पुराने समय में भी देखे होंगे, और अभी भी अगर किसी के प्राण नहीं निकल रहे हों, बड़े मुश्किल बड़े कष्ट हो रहा हो, तो उस घर के परिवार की बहू, बेटी, परिवार का कोई भी सदस्य उनके कान में जाकर ये बोल देता है कि बस अब आप प्रस्थान कीजिए, भगवान जी के पास जाइए, हम आपके लिए एकादशी इतना व्रत एकादशी करेंगे, पाँच एकादशी, ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन, इस तरह से एकादशी का व्रत बोल दिया जाता है कानों में। और फिर बाद में वो एकादशी का व्रत करके उस पुण्य को जो जाने वाले हैं उनके लिए दान कर दिया जाता है कि ये जो मैंने एकादशी किया है वो उनके नाम, उन, उसका जो पुण्य है उस आत्मा को मिले और वो मुक्ति प्राप्त करे। तो एकादशी का इतना अधिक महत्व है। अगर कोई भी व्यक्ति एकादशी का व्रत नहीं कर पा रहा है, जैसे बालक है, बुजुर्ग हैं, घर में कोई बीमार व्यक्ति एकादशी का व्रत नहीं कर पा रहे हैं, या आप ही किसी व्यस्तता के कारण एकादशी का व्रत नहीं कर पाए, तो उस दिन चावल नहीं खाना चाहिए। चावल नहीं खाने से एकादशी के व्रत का पुण्य का फल मिल जाता है। और उस दिन जब चावल खाया जाता है तो वो एक एक दाना जो चावल होता है एक एक कीड़े को के खाने के बराबर होता है। एकादशी के व्रत के दिन जो चावल खाता है, तो एकादशी का व्रत करने से परमात्मा की प्रसन्नता की प्राप्ति होती है। पूर्व काल में राजा नहुष ने अम्बरीश, राजा गाधी आदि जिन्होंने भी एकादशी का व्रत किया है, उन्हें इस पृथ्वी पर समस्त ऐश्वर्य की प्राप्ति हुई है। भगवान शिव जी ने नारद जी से कहे कि एकादशी का व्रत करने से मनुष्य के सात जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। और एकादशी के दिन किया हुआ जो भी दान होता है उसका जो पुण्य होता है वो कई कई गुना अधिक होता है। तो महीने में पंद्रह पंद्रह दिन में एकादशी आती है, तो व्रत अवश्य करना चाहिए एकादशी का। जय माँ काली।